कहा जाता है कि पिता के कर्मों का फल पुत्र को भोगना पड़ता है। यही हाल फिलहाल बिहार की राजनीति में दिखाई दे रहा है। इंडिया गठबंधन में मचे हाहाकार के बीच आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव बहुत बड़ा ब्लंडर कर बैठे हैं, जिसका खामियाजा शायद लालू यादव को तो न भुगतना पड़े, लेकिन उनके बेटे तेजस्वी यादव को भारतीय राजनीति में हमेशा पेरता रहेगा। लालू यादव ने मीडिया के सामने आकर के वो बयान दे दिया है जिसका तमाम राजनीतिक पार्टियों को इंतजार था। लालू यादव ने क्या ब्लंडर कर दिया है, इसके बारे में हम जानेंगे। और इसके अलावा नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव के परिवार के बीच जो सियासी अनबन और सीट बंटवारे को लेकर के बड़े विवाद की खबरें सामने आ रही थी, अब उस पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने चुप्पी तोड़ी है। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार के भाजपा में जाने के खबरों पर नीतीश के ही उनके खिलाफ दरअसल जो नेता हैं वो मोर्चा खोल रहे हैं। इन तीनों ही मामलों का हम राजनीतिक विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी वही गलती कर बैठे हैं जो अमूमन समूचा विपक्ष करने की हिमाकत कर चुका है। दरअसल भगवान राम के भव्य आयोजन में लालू प्रसाद यादव ने भी शामिल होने से सीधे तौर पर इंकार कर दिया है और नीतीश कुमार के साथ चल रही अनबन की खबरों पर पहली बार चुप्पी तोड़ी है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से नाराजगी की अटकलों पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने चुप्पी तोड़ी। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, ऐसा होता रहता है। उन्होंने इशारों इशारों में ही इन अटकलों को खारिज करने की कोशिश की कि लालू यादव और नीतीश कुमार के बीच में सियासी अनबन है। वहीं इंडिया गठबंधन में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर के सीट शेयरिंग के मुद्दे पर लालू यादव ने कहा कि इतनी जल्दी सीट बंटवारा नहीं होता है। आरजेडी चीफ ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में भी जाने से इंकार कर दिया है। लालू यादव राजनीति से जल्द ही रिटायर हो जाएंगे, लेकिन आगे आने वाले समय में तेजस्वी यादव की पार्टी की ये हिंदू विरोधी विचारधारा लोगों को बार-बार याद दिलाएगी कि जब अयोध्या में भव्य आयोजन हो रहा था प्रभु श्री राम के लिए, तो कैसे विपक्षी नेताओं ने किस तरीके से इसका विरोध किया था, इनकी आंखों में खटक रहा था। विपक्ष का यह अनोखा विरोध यह भी दर्शाता है कि ये कभी चाहते ही नहीं थे कि अयोध्या में राम मंदिर बने। इनकी जो परिकल्पनाएं हैं, इनकी जो मंशा है वो कुछ और ही थी। इन लोगों की अब मंशा धीरे-धीरे उजागर हो रही है। लालू प्रसाद यादव ने पटना में मीडिया से बातचीत की है। इस दौरान उनसे ताजा राजनीतिक घटनाक्रम को लेकर के सवाल किए गए। पत्रकारों ने जब उनसे पूछा कि नीतीश कुमार से उनकी तनातनी की अटकलें चल रही हैं, मकर संक्रांति के मौके पर उन्होंने नीतीश को दही का टीका भी नहीं लगाया। लालू यादव ने जवाब में कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब होता रहता है, कुछ तय नहीं है। जब उनसे पूछा गया कि इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग कब होगी, तो लालू यादव ने कहा कि इतना जल्दी नहीं होता है। लालू यादव के इस बयान से साफ तौर पर यह झलक रहा है कि अभी सियासी गणित फिट नहीं बैठ रहा, इसलिए बंटवारा नहीं हो पा रहा। उन्होंने कहा कि सीट शेयरिंग पर काम हो रहा है। अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के सवाल पर लालू ने स्पष्ट कहा कि वो इस कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे। कयास लगाए जा रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों से आरजेडी और जेडीयू के बीच अंदर खाने घमासान छिड़ा हुआ है। नीतीश कुमार की लालू और तेजस्वी से दूरी बढ़ने की भी अटकलें हैं। मकर संक्रांति के मौके पर राबड़ी आवास में आयोजित भोज के दौरान भी नीतीश कुछ ही मिनट लालू के साथ रुके और फिर लौट आए। इस दौरान उन्हें लालू ने दही टीका का भी नहीं लगाया और स्वागत भी उस तरीके से नहीं किया जैसे हर बार करते थे। इससे पहले 2016 और 2017 में जब नीतीश लालू के संक्रांति भोज में गए थे तो उन्हें दही का टीका लगा करके शुभकामनाएं दी गई थी। बिहार की राजनीतिक गलियारे में चर्चा है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद चीफ लालू प्रसाद यादव के बीच जो राजनीतिक खाई है वो लगातार बढ़ती जा रही है। नाराजगी की वजह से लालू यादव ने मकर संक्रांति के मौके पर नीतीश कुमार को इस बार दही का टीका लगा करके आशीर्वाद नहीं दिया और 90 दिनों बाद राबड़ी देवी के आवास पर गए नीतीश कुमार 10 मिनट में ही वापस लौट आए। कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि नीतीश कुमार पलटी मारेंगे और भाजपा के साथ एनडीए में चले जाएंगे। पूर्व सीएम जीतन राम मांझी, आरएलडी प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा और केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस इसके संकेत भी दे चुके हैं। इसे लेकर के जेडीयू के बड़बोले विधायक गोपाल मंडल ने बड़ा बयान दिया है। दरअसल एमएलए ने अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को नसीहतें देना शुरू कर दिया है। आप लोग समझ सकते हैं कि एक विधायक अपने मुख्यमंत्री को नसीहतें दे रहा है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने अगर यह काम किया, यानी कि एनडीए में शामिल हुए, तो उनका राजनीतिक पतन हो जाएगा। उन्होंने जीतन राम मांझी पर भी विवाद पैदा करने वाला बयान दिया है। भागलपुर में मीडिया से बात करते हुए गोपाल मंडल ने कहा, जो कि जेडीयू के विधायक हैं, कि नीतीश कुमार कभी भाजपा के साथ नहीं जाएंगे। पत्रकारों के एक सवाल पर गोपाल मंडल ने कहा कि नीतीश कुमार मर जाएंगे, मिट जाएंगे, लेकिन भाजपा के पाले में नहीं जाएंगे। अगर उन्होंने ऐसा किया तो नीतीश जी का राजनीतिक पतन होना तय है। जेडीयू विधायक ने कहा कि मैं पहले भाजपा में था, लेकिन अब मैं उसे पार्टी को नहीं मानता। उनसे पूछा गया कि पूर्व सीएम जीतन राम मांझी लगातार ऐसे दावा करते हैं, इसके जवाब में उन्होंने विवादित बयान दिया है, विवाद पैदा करने वाला बयान दे डाला और कहा कि जीतन राम मांझी बूढ़े हो गए हैं और सठिया गए हैं। वो क्या बोलते हैं इसका कोई वैल्यू नहीं है, वो मुसहर भी हैं या फिर नहीं, ये भी कोई नहीं जानता। मांझी तो मल्लाह को कहा जाता है। नीतीश कुमार ने उन्हें मुख्यमंत्री बनाया, ये बहुत बड़ी गलती हुई। यानी कि अपने नेता के खिलाफ तो इस तरीके की टीका टिप्पणी कर ही रहे हैं कि उनका राजनीतिक पतन हो जाएगा। इसके अलावा जीतन राम मांझी पर भी अशोभनीय शब्दों का वार किया। अब उन्हीं के खिलाफ में दरअसल वो बड़बड़ कर रहे हैं। वो तो कभी यहां से तो कभी वहां से, यहां वहां चुनाव लड़ते रहते हैं। उन्होंने कहा कि विधायक ने दोबारा ये बात कही है कि नीतीश कुमार पाला बदलने वाले नहीं है, कहीं अगर जाएंगे तो उनका वजूद घट जाएगा। उन्होंने भगवान राम के अस्तित्व पर सवाल उठाने वाले को भी आईना दिखाया है और कहा है कि भगवान राम हैं और हम सब उनको मानते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा बयान किसी को नहीं देना चाहिए, भगवान राम काल्पनिक नहीं है, इतिहास गवाह है और रामायण में भी चर्चा है। उन्होंने कहा कि राम भी इंसान थे लेकिन बहुत अच्छा काम किया, इसलिए भगवान बन गए। गोपाल मंडल ने यह भी कहा कि श्री राम सिर्फ बीजेपी वालों के नहीं बल्कि सबके भगवान हैं। अयोध्या में सुप्रीम कोर्ट के आदेश से मंदिर का निर्माण हुआ है और साधु संतों ने चंदा करके मंदिर बनवाया है, प्रधानमंत्री ने मंदिर नहीं बनवाया, लेकिन पद पर है तो पूजा वो ही करेंगे। इस दौरान उन्होंने अपनी चर्चा भी की और कहा कि चार बार से विधायक हैं हम, क्योंकि अपने क्षेत्र में अच्छा काम करते रहे हैं। भागलपुर से भी लोग आते हैं तो उनका काम कर देते हैं, इसलिए लोग मुझे वोट दे करके बार बार विधायक बना देते हैं। यानी कि बातों बातों में नीतीश कुमार की तो मुखालफत कर ही गए, इसके साथ यह भी बता दिया कि हम भी बहुत मजबूत और कद्दावर नेता हैं। पिछले दिनों उन्होंने लोकसभा चुनाव लड़ने की भी घोषणा की थी। तो कुल मिलाकर के जो लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार के बीच में जो सियासी तकरार चल रही है, खुलकर के तो लालू यादव नहीं बोले, लेकिन साफ तौर पर यह झलक रहा है जो कुछ भी दरअसल कार्यक्रम हुआ था राबड़ी आवास पर, उससे यह जाहिर होता है कि सब कुछ ठीक नहीं है। और इधर जो लालू प्रसाद यादव एक बहुत बड़ा ब्लंडर कर बैठे हैं, राम की, भगवान राम की दरअसल प्राण प्रतिष्ठा में जाने से इनकार कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव को आगामी राजनीति में पेरेगा जरूर, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।